तो गाज दिख सकते हैं या फर 12V का लाइट भी ओन हो गया है गाज अनि गाज हमार चो सर्किट है गाज वो सक्सेस्फूली वर्किंग है गाज हैलो गाज इंडिन एक्स्पेमेंट यूटीब चैनल पर आप सभी का स्वागत है गाज आज की इस वीडियो में आपको एक AC to DC कनवर्टर सर्किट बना कर दिखाने वाला हो गाज देस्यायके सर्किट जाए बनाना बहुत ज्याद आसाले इजील आप इस वीडियो को देख़्िकैसे घर पर बना सकते हो तो गएज जैसे वन डीटेल में इस वीडियो में निबना आए तो कंप्लीट वाच किजे और इस चैनल पर आदो पिल सब्सक्राइब जरूर कर लिएगा जल्दी से इस सर्क्ट को बनाना स्टार्ट करते हैं गाइज AC2DC मल्टी बोल्टेज कन्वर्टर सर्क्ट बनाने के लिए में कुछ इस टाइप के ब्रेज रिक्टिफायर का यूज़ करने वाला हो गईज देख सकते हैं यह 10 एमपेर का ब्रेज रिक्टिफायर है इसको गईज मैंने लूकल मार्केट से पर्चेस किया है 10 रुपे का एक ब्रेज रिक्टिफायर मुझे मिला है गईज इसके पाद के सबको एक 474 जे 400 वोल्ट का कपसिटर लेना है गईज और यहां पर देख सकते हैं हमरे जो ब्रेज रिक्टिफायर है इसमें 4 पॉइंट है यह दोनों सेंटर वाले पॉइंट हैं का इसको शोल्डिंग कर देना है इसके बाद जाए अपको एक 560 की हापड का रेजिस्टर लेना है गईज और यहाँ पर देख सकते है कैपसिटर के जो दो पॉइंट है गाई इसके पेच में इसको इस तरह से शोल्डिंग कर देना है गाई इसके पद अबको 10 ohm 1 watt का register ले लेना है और यहाँ पर देख सकते ब्रीज रिक्टी फर का AC इंपुट का एक पॉइंट बचा गई तो पुछ इस तवाले पॉइंट पर इसको शोल्डिंग कर देना है गाई तो वैज़ अब यहाँ पर देख सकते AC इंपुट के connection यहाँ पर complete हो चुके है गाई तो चलिए फटा फटा भी इसके DC output के भी connection कंप्लेट कर देते हैं इसके बाद गईज़ एक 12 वोड का डायोड ले लेना है देख सकते हैं यह जिनर डायोड है और गईज़ इस डायोड में दो पॉइंट है आनोड और यह cathode गईज़ इसका जो cathode साइट है जो bridge rectifier है उसके positive पॉइंट पर कुछ इस तरह से इसको शोल्डिंग कर देना है इसके बाद गईज़ आपको और एक 9 वोल का जिनर डायोड ले लेना है और जिनर डायोड का जो cathode वोड पॉइंट है गईज यह डायोड के आनोड वाले पॉइंट पर कुछ इस तरह से इसको शोल्डिंग कर देना है गईज़ इसके बाद गईज़ आपको और एक 6 वोड का जिनर डायोड ले लेना है और जो किस फर्स्ट वाले जो डायोड है गईज़ जो एनोड वाल पॉइंट है गईज इस पॉइंट पर कुछ इस तरह से इसको शोल्डिंग कर देना है तो कैसे आपर देख सकते हैं हमारे DC आउट्टूट के भी कनेक्शन यह पर कंप्लीट हो चुके हैं तो चलिए फटापट अपको एक बार मैं समझा देता हो कौन से डायोड पर कितना वुल्टी जाएगा देख सकते हैं यह जो पॉइंट है गईज नेगेटिव वाला पॉइंट देख सकते हैं यहां से हमें निगेटिव आउपूट में लेगा और यहां से हमे देख सकते हैं यहां पर कर देख सकते हैं देख सकते हैं कर दिया देई वायर कर दिया गए तो चलिए फटा फटा बढे इंगी एक्स्ट्र वास करते मिख कर देगा imped temple ौट लेंदध में तो यह आपर देख सकते हैं वायर को मैंने छोटा कर दिया गए तो चलिए कि इस पटा पटा भी इसका एसी इंपूट के भी आपर वायर कनेट कर देते हैं तो चलिए फटा पट इसके कनेक्शन यहापर कर देते हैं तो यहापर देख सकते हैं हमारा AC to DC driver circuit बनकर रेडी हो चुका है तो चलिए फटा पट यहापर टेस्ट कर लेते हैं यहापर multi voltage output आ रहा है की नहीं आ रहा है यहापर मैं switch को on करने से पहले आपको एक बार बता दू जिसे यहापर switch on करेंगे वैसे ही यहापर supply on हो जाएगा यहापर 220V AC input आता है तो यहापर आपको शॉक लग सकता है तो प्लीज आप इसको संभाल कर किजिए यह अपने रिक्स पर आप घर पर कर सकते हो यह project तो कि अब यहापर देख सकते हैं switch को मैंने on कर दिया गाई तो देखते हैं यहापर multi voltage output आता ही कि नहीं आता है तो यहापर देख सकते हैं multimeter को मैंने dc20 पर set कर दिया है तो चलिए अभी इसको प्रॉप को लगाते हैं इस फायर पर तो चलिए देख सकते हैं यहापर 3.50 वोल्ट यहापर शू कर रहा है तो चलिए देखते हैं भी सेकंड डायोट पर पर देख सकते हैं 9.36 यहापर वोल्ट शू कर रहा है रगार यहापर देख सकते हैं थर्ड नमबर के द कर 18.25 वोल्ट शू कर रहा है यहापर और किस यहां पर देख सकते हैं जो हमारी यहां पर डारेक्ट हमने वायर शोल्डिंग किया गई पॉजिटिव पॉइंट पर यहां पर ओर वोल्ट इस दिखा रहा है और लोड दिखा रहा है देख सकते हैं तो चलिए इसको मैं सेट करता हूँ 200 पर अभी देखते किस इतना हमारे आउट्पुट में तो किस देख सकते हैं ओट्पुट में 30 यहां पर आ रहा है गाई यहां हमारा सर्कुट है सक्सेस्पूली वर्किंग तो चलिए इसकुछ LED वगर इस पर चला के देखते हैं सब से पहले इस सर्कुट पर यह 3 वोल्ट का एलेड़ टेस्ट करेंगे यह काम करता है कि नहीं करता है तो चलिए इसको मैं डारेक्ट यहां पर कनेट करता हूं तो किस यहां पर देख सकते हैं लीडिबल यहां पर ओन हो रहा है गाई हमारे जो सर्कुट है अभी प्रॉपर काम कर रहा है 3 वोल्ट यहां पर आ रहा है गाई देख सकते हैं बूल्ट आ रहा था तो इस पर चेक करेंगे हम तो कुछ इस तरह से इसके कनेक्शन होंगे तो गाज देख सकते हैं यहाँ पर 12 वोल्ट का लाइट भी ओन हो गया है गाइस अनि गाज हमारे से सर्कीट है वो सक्सेस्फुली वर्किंग है गाइस आज की इस वीडियो में पस्टना ही यह AC3DC कनवर्टर सरकीट कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताजिए वीडियो पस्टनागी तो फ्रीज वीडियो को एक लाइक कर दीजे और कैसे यह वीडियो पहले बार देख रहे हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राब करके बेल आकन को ज शेयर कर सकते हो तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहें